Hello friends, welcome to Xmart Study 2.0 YouTube channel. तो साथियों, आज भारत का संविधान में से टॉप 121 प्रश्न करेंगे। ये क्वेश्चन बार बार आने वाला प्रश्न है, तो आपको तुरंत ये क्लास कंप्लीट देख लेना है, कोई भी क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है। तो इंडियन पॉलिटी का बहुत ही important, very very important questions आज इस क्लास में करेंगे। चलिए फिर बिना देरी किए शुरू करते हैं। सभी साथी क्लास को एक लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। नए साथी कोई भी है, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। आपको बता दें, ये क्वेश्चंस और ये क्लास आपके सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए हैं, जिस भी एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हो। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, देश के सभी नागरिकों को एक विशिष्ट पहचान संख्या प्रदान करने की केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना का क्या नाम है? देखिए क्वेश्चन में बोला गया है भारत सरकार का वह कौन सा महत्वाकांक्षी योजना है जिसका उद्देश्य है कि भारत के सभी नागरिकों को एक नंबर के साथ जोड़ना, यानी एक नंबर जिससे आपकी पहचान हो सके। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा आधार। आप सभी के पास आधार कार्ड है और आधार कार्ड में एक नंबर है, नंबर है ना आधार कार्ड में, उस नंबर से आपके बारे में पता चलता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आधार, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अंग में लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निहित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए संविधान का वह कौन सा अंग है जिसमें लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निहित है? तो याद रखिएगा राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। देखिए राज्य का नीति निर्देशक तत्व की अगर बात करें साथियों, ये संविधान के भाग चार में उल्लेखित है और अनुच्छेद अगर आपसे पूछे तो अनुच्छेद 36 से इक्यावन में। और याद रखिए ये किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आयरलैंड के संविधान से, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, संविधान का अनुच्छेद 360 में किसका प्रावधान है? तो देखिए संविधान का जो अनुच्छेद 360 है, आर्टिकल 360, इसमें किसका प्रावधान है? तो वित्तीय आपात की स्थिति करने का, यानी भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं वो अगर वित्तीय आपात की घोषणा करते हैं तो उसका अधिकार जो है भारत के राष्ट्रपति के पास होता है और इसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 360 में है। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। और अगर आपसे पूछे कि भारत में अब तक कितनी बार वित्तीय आपात की घोषणा हो चुका है, तो याद रखिएगा एक बार भी नहीं। और देखिए ऑप्शन नंबर बी में वित्त आयोग के बारे में बताया गया है, तो वित्त आयोग का गठन अनुच्छेद 280 के अंतर्गत किया। अगला है, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की योजना करने वाली समिति का क्या नाम है? तो देखिए लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की योजना करने वाली जो समिति थी वो थी बलवंत राय मेहता समिति। देखिए और एक चीज याद रखना, ये बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर ही त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था शुरू किया गया था। ठीक है, चलिए आज का अगला क्वेश्चन देखते हैं। न्यायमूर्ति यूसी बनर्जी आयोग का गठन किया गया था किसके लिए? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो साथियों देखिए न्यायमूर्ति यूसी बनर्जी आयोग का गठन किस लिए किया गया था? तो गोधरा दंगों की जांच के लिए। गोधरा दंगा आपको याद है ना, अगर नहीं याद है, नहीं पता है तो गोधरा दंगा जो है ना साथियों, देखिए ये आपका 28 फरवरी को हुआ था, 28 फरवरी सन 2002 में। कहाँ पर? तो गुजरात में। इसमें हुआ क्या था कि 2002 में गुजरात में सांप्रदायिक हिंसा हुआ था, जिसमें कुल 1044 लोग मारे गए थे। इसमें एक रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम, मुस्लिमों की मरने की संख्या थी 790 और दो सौ चौवन हिंदू लोग मरे थे। और ये शुरुआत हुई थी किसके कारण? तो देखिए ये तो 28 फरवरी 2002 को हुआ था। ये, ये, ये घटना जो है, ये दंगा होने का कारण ये था कि 27 फरवरी सन 2002 को जो है ना साथियों, गुजरात में गोधरा साबरमती एक्सप्रेस में आग लग गई थी या किसी ने आग लगा दी थी, जिसमें कुल 59 यानी उनसठ, उनसठ हिंदू यात्रियों की मौत हो गई थी। इस कारण ये दंगा शुरू हुआ था। मैं थोड़ा ज़्यादा, ज़्यादा आपको बता दिया, खैर आपको ये जानना जरूरी है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, गोधरा दंगों की जांच के लिए। इसीलिए साथियों क्लासेस जो है मेरी थोड़ी लंबी हो जाती है, अब एक्सप्लेन ज़्यादा थोड़ा कर देते हैं। चलिए जानना भी जरूरी है। अगला है, किसी राज्य में अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सामान्यतः अधिकतम कितनी अवधि के लिए लगाया जा सकता है? आप सभी ने पढ़ा है कि भारत के राष्ट्रपति जो हैं अनुच्छेद 356 के अंतर्गत किसी भी राष्ट्र में या किसी भी राज्य में जो है राष्ट्रपति शासन लगा सकते हैं। तो ये अधिकतम कितने समय तक लग सकता है? तो याद रखिएगा 3 वर्ष तक और कम से कम 6 माह तक, ठीक है। चलिए आज का अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आपने ये पढ़ा है कि भारत के राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देते हैं, लेकिन उपराष्ट्रपति किसको देता है? तो याद रखिए इसकी सूचना उपराष्ट्रपति लोकसभा अध्यक्ष को देते हैं, यानी स्पीकर को। याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है, गोवा को 25वां राज्य का दर्जा कब दिया गया था? तो देखिए गोवा भारत का 25वां राज्य है। गोवा जो है उन-, उन्नीस सौ इकसठ में पुर्तगालियों से आज़ाद हुआ था और इसको 25वां राज्य का दर्जा कब दिया गया था? तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी को, ऑप्शन नंबर सी। अगला है, सिक्किम भारत का 22वां राज्य कब बना? तो देखिए सिक्किम जो है ये भारत का 22वां राज्य है और कब बना था? तो याद रखिएगा 26 अप्रैल 1975 को, ऑप्शन नंबर सी। चलिएगा अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा कब दिया गया था? तो देखिए हिमाचल प्रदेश जो भारत का एक राज्य है, इसको पूर्ण राज्य का दर्जा कब दिया गया था? याद रखिएगा 25 जनवरी सन 1971 को, option number A. Next question है, संविधान सभा के प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या कितनी थी? अब देखिए संविधान सभा के प्रारूप समितियों की कुल संख्या थी 7 और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर, याद रखिएगा। आज का अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार पद पर किसकी नियुक्ति की गई थी?
तो याद रखिएगा संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार के पद पर कौन थे? तो doctor B N Rao. Correct है option number B. Next question है, 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई, किस प्रमुख राजनीतिक दल ने इसका बहिष्कार किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो याद रखिए 9 दिसंबर सन 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी और किस प्रमुख राजनीतिक दल ने इसका बहिष्कार किया था? तो मुस्लिम लीग ने। याद रखिएगा Muslim League, option number D. अच्छा, मुस्लिम लीग का गठन कब हुआ था? तो मुस्लिम लीग का गठन जो है 1906 में हुआ था। सलीमुल्लाह खां और आगा खां ने ढाका में इसकी स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, सन 1600 में अंग्रेजों द्वारा भारत में किस कंपनी का गठन किया गया था? तो सन 1600 ईस्वी में अंग्रेजों ने भारत में एक कंपनी स्थापित की थी जिसका नाम क्या था? तो ईस्ट इंडिया कंपनी। याद रखिएगा ईस्ट इंडिया कंपनी, आप सभी पढ़े होंगे, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार किसको दिया गया है? साथियों ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिएगा मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार जो है ये सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों को ही दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, संघीय क्षेत्रों के दिन प्रतिदिन का प्रशासन कौन देखता है? तो देखिए संघीय क्षेत्र यानी केंद्र शासित प्रदेशों के दिन प्रतिदिन का प्रशासन कौन देखता है? याद रखिएगा भारत के राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 ने समस्त देश को कितना राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश दिया था? तो साथियों राज्य पुनर्गठन अधिनियम जो 1956 में बना था, इसमें समस्त देश को यानी पूरे देश को यानी उस समय भारत में कुल कितने राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश थे? तो 14 राज्य और 6 संघीय क्षेत्र में विभक्त था, यानी 14 राज्य थे और 6 केंद्र शासित प्रदेश थे। याद रखिएगा वर्तमान में कितने राज्य हैं? तो 28 राज्य हैं और कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। आप बोलोगे सर 9 है क्योंकि जम्मू कश्मीर और लद्दाख अलग-अलग केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है। हाँ बिल्कुल, जम्मू कश्मीर और लद्दाख तो अलग-अलग केंद्र शासित प्रदेश है और पहले 7 था तो अभी 9 हो गया। मैं बोलूँगा नहीं। आप बोलोगे सर क्यों? तो क्योंकि देखिए दादरा और नगर हवेली एक अलग केंद्र शासित प्रदेश था पहले, और दमन और दीव एक अलग केंद्र शासित प्रदेश था। लेकिन 2020 में ही जो है दादरा और नगर हवेली और दमन और दीव को एक साथ मिला लिया गया था। आप बोलोगे सर इसकी राजधानी फिर कहाँ है? तो सिलवासा में। याद रखिएगा यानी दादरा और नगर हवेली और आपका दमन और दीव अब दो अलग-अलग केंद्र शासित प्रदेश नहीं है, दोनों एक हो गया है। ठीक है, तो 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं अभी वर्तमान में। अगला क्वेश्चन है, भाषा के आधार पर सर्वप्रथम गठित किया जाने वाला राज्य कौन सा था? तो देखिए भाषा के आधार पर सर्वप्रथम गठित किया जाने वाला राज्य था आंध्र प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी। कब? तो 1956 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्तमान समय में भारत में कुल कितने राज्य तथा संघीय क्षेत्र हैं? अभी तो मैंने आपको बता ही दिया कि साथियों 28 राज्य हैं और 8 संघीय क्षेत्र यानी केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला, निम्नलिखित में से किसको संविधान की आत्मा कहा गया है? तो देखिए प्रस्तावना को, ऑप्शन नंबर सी, संविधान की प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा गया है। संविधान की प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुत्व के उद्देश्यों को जोड़ने की प्रेरणा कहाँ से मिली है? तो याद रखिए फ्रांस की क्रांति से, option number A right answer है। पहली बार प्रस्तावना में संशोधन कब किया गया था? देखिए आपको एक चीज याद रखना है कि अब तक प्रस्तावना में केवल एक ही बार संशोधन किया गया है, और कब? तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा। तो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर बी। बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम जो है साथियों, इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य किए गए थे, इसीलिए बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी संविधान भी कहा जाता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, न्यायिक समीक्षा का अधिकार, मौलिक अधिकार, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाने का विधि, ये तीनों जो है अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अगला है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग प्रेस की स्वतंत्रता को सुनिश्चित करता है? तो करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद 19, ऑप्शन नंबर सी। अगला है, मौलिक अधिकारों का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो देखिए मौलिक अधिकारों का मुख्य उद्देश्य यह है कि व्यक्ति की स्वतंत्रता को सुनिश्चित करना, हम आप हम सभी को जो स्वतंत्रता है उसको सुनिश्चित करता है मौलिक अधिकार। करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी। मौलिक अधिकार की बात करें तो साथियों ये जो है हमारे संविधान के आ, कितनेवें अनुच्छेद में है? तो 12 से 35 में, याद रखिएगा। और किस भाग में है मौलिक अधिकार? तो संविधान के भाग 3 में, ठीक है। चलिए आज का अगला क्वेश्चन है, निम्न लेखों में कौन सा व्यक्ति स्वतंत्रता का संरक्षक है? तो इनमें ये जो लेख हैं इनमें से कौन सा वो लेख है जिसमें व्यक्ति, व्यक्ति स्वतंत्रता का संरक्षक है, यानी निम्न लेखों में कौन सा व्यक्ति स्वतंत्रता का संरक्षक है? तो याद रखिएगा बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारत में केवल नागरिकों को उपलब्ध है? यानी इनमें से वो कौन सा अधिकार है जो केवल भारतीय नागरिकों को उपलब्ध है? तो देखिए राइट होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। भाषण की स्वतंत्रता, समुदाय और संघ बनाने का अधिकार, बिना शास्त्र शांतिपूर्वक एकत्रित होने की स्वतंत्रता, ऑप्शन नंबर डी।
भारतीय संविधान में प्रदत्त मूलभूत अधिकारों को निलंबित करने वाली संस्था सत्ता कौन सी है? यानी भारतीय संविधान में जो मूल अधिकार है उसको कौन निलंबित कर सकता है? तो याद रखिए संसद के पास, ठीक है, पार्लियामेंट के पास वो अधिकार है कि मौलिक अधिकारों को वो निलंबित कर सकते हैं। आज का अगला क्वेश्चन है, संविधान शोषण के विरुद्ध अधिकार किसे प्रदान करता है? तो देखिए भारतीय संविधान जो है शोषण के विरुद्ध अधिकार ये बच्चों को प्रदान करता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। इसका प्रावधान संविधान के अनुच्छेद चौदह चौबीस में किया गया है। आज का अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकारों को लागू करने का उत्तरदायित्व किसका है? तो देखिए संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकारों को लागू करने का उत्तरदायित्व जो है ये साथियों उच्च न्यायालय को और आ, सभी न्यायालयों को, याद रखिएगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक समय मौलिक अधिकारों को लागू करने का दायित्व, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यार ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों को याद रखिए। सर्वोच्च न्यायालय ये सभी उच्च न्यायालयों में आ जाएगा आपका, ठीक है, यानी सभी उच्च न्यायालयों को जो है मौलिक अधिकार को लागू करने का अधिकार है। आज का अगला क्वेश्चन है, राज्यों को भाषा के आधार पर गठित करने हेतु 1948 में गठित प्रथम आयोग का अध्यक्ष कौन था? तो देखिए राज्यों को भाषा के आधार पर गठित करने हेतु 1948 में गठित प्रथम आयोग के अध्यक्ष कौन थे? याद रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, justice M K Dhar ji, option number C. इस समय संपत्ति का अधिकार वस्तुतः है किसमें, यानी इस समय वर्तमान में संपत्ति का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो साथियों चौवालीसवें, देखिए चौवालीसवें, माफ करना, हाँ देखिए या, याद रखिएगा चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम जो बना था 1978 में, इसमें क्या हुआ था कि संपत्ति का अधिकार पहले मूल अधिकार हुआ करता था, इसको मूल अधिकार की सूची से हटाकर वैधानिक अधिकार बना दिया गया था। यानी वर्तमान में ये कानूनी अधिकार है और वर्तमान के किस अनुच्छेद में इसका वर्णन है? तो अनुच्छेद 300 का क में, याद रखिएगा। आज का अगला क्वेश्चन है, सरकार ने अस्पृश्यता को समाप्त करने के लिए संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत कार्यवाही की है? तो करेक्ट आंसर है अनुच्छेद 17, आर्टिकल 17 में अस्पृश्यता यानी छुआछूत को समाप्त कर दिया गया है सरकार के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, निवारक निरोध अधिनियम किस अधिकार पर प्रतिबंध लगाता है? तो साथियों याद रखिएगा निवारक निरोध अधिनियम किस अधिकार पर प्रतिबंध लगाता है? तो स्वतंत्रता अधिकार पर, ऑप्शन नंबर सी स्वतंत्रता अधिकार। शोषण के विरुद्ध अधिकार के अंतर्गत क्या क्या आता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए मनुष्य के क्रय विक्रय पर प्रतिबंध लगाया गया, बेगार पर प्रतिबंध और 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को कारखानों इत्यादि में काम पर या काम कराने पर प्रतिबंध है, यानी उपयुक्त सभी सही है, ऑप्शन नंबर डी।
भारत का नागरिक बनने के लिए निम्न में से कौन सी शर्त गलत है? अगर आपको भारत का नागरिक बनना है तो उसके लिए इनमें से कौन सा एक गलत है? देखिए, जन्म द्वारा आप नागरिकता ले सकते हैं, वंशानुगत से नागरिकता ले सकते हैं, और नगरी नागरिकीकरण द्वारा नागरिकता नागरिकता ले सकते हैं, लेकिन संपत्ति अर्जन द्वारा नागरिकता नहीं ले सकते हैं। यानी कोई अगर अमेरिका से आकर भारत में ढेर सारा संपत्ति खरीद ले और वो बोले कि हम भारत की नागरिकता ले लेंगे तो ये नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान लागू होने के उपरांत किस मौलिक अधिकार पर सबसे अधिक मुकदमेबाजी हुई थी? तो राइट आंसर होगा संपत्ति के अधिकार पर, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी। आज का अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकार को संविधान के हृदय तथा आत्मा की संज्ञा दी? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने आ, किस मौलिक अधिकार को संविधान का हृदय और आत्मा की संज्ञा दी है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, संवैधानिक संरक्षण का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी सिफारिश पर भारत की संचित निधि से राज्यों को सहायता अनुदान दी जाती है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा वित्त आयोग के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, मंत्रिमंडल सचिवालय किसके अधीन होता है? तो मंत्रिमंडल का सचिवालय जो होता है साथियों, ये प्रधानमंत्री के अधीन होता है, ऑप्शन नंबर ए प्रधानमंत्री। अगला है, भारत की सर्वप्रथम चलती फिरती अदालत का शुभारंभ कहाँ हुआ था? याद रखिएगा भारत की सर्वप्रथम चलती फिरती अदालत का शुभारंभ जो है हरियाणा राज्य में हुआ था, ऑप्शन नंबर डी हरियाणा। शिशुओं के अधिकारों के संरक्षण से संबंधित राष्ट्रीय आयोग का सभापति कौन है? याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए शिशुओं के अधिकारों के संरक्षण से संबंधित राष्ट्रीय आयोग का सभापति कौन है? तो याद रखिएगा Shanta Sinha, option number A इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आज का अगला क्वेश्चन है, देखिएगा किस राजनीतिक दल को हाल ही में राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त हुई है? अच्छा क्वेश्चन है, किस राजनीतिक दल को हाल ही में राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त हुई है? तो याद रखिएगा बहुजन समाज पार्टी और देखिए राष्ट्रीय जनता पार्टी, माफ करना बहुजन पार्टी समाज पार्टी नहीं होगा, केवल राष्ट्रीय जनता दल को याद रखिएगा। किस राजनीतिक दल को हाल ही में राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त हुआ है? तो राष्ट्रीय जनता दल को, राइट होगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी को तो पहले ही मिल चुका है, हाल ही में पूछा है तो Rashtriya Janata Dal option number B correct answer हो जाएगा। अगला है, निम्न में से किस मुख्य न्यायाधीश को राष्ट्रपति पद पर आसीन होने का गौरव प्राप्त है? यानी इनमें से कौन से भारत के मुख्य न्यायाधीश थे जो कि भारत के राष्ट्रपति पद पर आसीन हुए थे? तो देखिए करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए न्यायाधीश M Hidayatullah, option number A correct answer है। अगला है, राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने की अधिकतम आयु कितनी होती है? याद रखिएगा राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने के लिए अधिकतम आयु कोई भी नहीं होती है, कोई भी आयु सीमा नहीं है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। अगला है, निम्न में से किसने राष्ट्रपति पद ग्रहण करने से पूर्व भारत रत्न प्राप्त किया था? यानी भारत के राष्ट्रपति बनने से पहले ही उनको भारत रत्न मिल चुका था, वे कौन थे? तो याद रखिएगा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जो कि भारत के सेकंड है ना, दूसरे राष्ट्रपति बने थे।
राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित झगड़ों का निर्णय कौन करता है? यानी राष्ट्रपति के चुनाव में जो झगड़े होते हैं उसका निर्णय कौन लेता है? तो सर्वोच्च न्यायालय, option number B, supreme court. राष्ट्रपति पद के लिए प्रत्याशी की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो राष्ट्रपति पद की अधिकतम आयु सीमा तो कुछ भी नहीं है, लेकिन न्यूनतम आयु सीमा है 35 वर्ष, कम से कम 35 वर्ष होना चाहिए। याद रखिएगा, राज्यसभा के लिए 25 वर्ष, लोकसभा के लिए, माफ करना, लोकसभा के लिए 25 वर्ष, राज्यसभा के लिए 30 वर्ष और राष्ट्रपति चुनाव के लिए 35 वर्ष। ठीक है, अगला है, राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव किसके द्वारा कराया जाता है? तो याद रखिए, राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव जो है ये साथियों किसके द्वारा क्या कराया जाता है? तो भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा। देखिए, भारत के निर्वाचन आयोग का गठन अनुच्छेद 324 के अंतर्गत किया, किया गया है, आपको याद रखना है। संविधान केंद्र सरकार की समस्त कार्यकारिणी शक्तियां किसे प्रदान करता है? याद रखिए, संविधान केंद्र सरकार की समस्त कार्यकारिणी शक्तियां जो है ये साथियों भारत के राष्ट्रपति को प्रदान करता है, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित लेखों में से किस लेख का शाब्दिक अर्थ है आपका अधिकार क्या है? यानी ये जो लेख है किस लेख का ये शाब्दिक अर्थ है कि आपका अधिकार क्या है? तो याद रखिएगा, अधिकार परीक्षा लेख का, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अधिकार परीक्षा लेख का शाब्दिक, आपका अधिकार है क्या है, इसका शाब्दिक अर्थ है अधिकार परीक्षा लेख। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। यानी अधिकार परीक्षा लेख जो है इसका शाब्दिक अर्थ है आपका अधिकार क्या है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित लेखों में से किस एक लेख का अर्थ है आप चाहे तो शरीर ले सकते हैं? तो याद रखिएगा, बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख का, बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख का यह अर्थ होता है कि आप चाहे तो शरीर ले सकते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राज्यसभा के सदस्यों को विधानसभा के सदस्य कैसे चुनते हैं? याद रखिए, करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए, प्रत्यक्ष मतदान के द्वारा। अगला है, किस पंचवर्षीय योजना ने भारत में पंचायत राज प्रारंभ करने की सिफारिश की थी? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरी पंचवर्षीय योजना में। देखिए, दूसरी पंचवर्षीय योजना जो कि 1956 को शुरू हुई थी, जो कि 61 तक चली थी। और भारत में पंचायती राज व्यवस्था कब लागू हुआ था? तो उन्नीस सौ उनसठ में नागौर राजस्थान में। तो ये द्वितीय पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत आता है, ऑप्शन नंबर बी। अगला, स्पीकर किस समिति का पदेन सभापति होता है? स्पीकर यानी लोकसभा अध्यक्ष किस समिति का पदेन सभापति होता है? तो याद रखिएगा नियम समिति का, ऑप्शन नंबर बी। देखिए, किस राष्ट्रपति की मृत्यु अपने कार्यकाल पद पर रहते हुए ही हुई थी? तो याद रखिए डॉक्टर जाकिर हुसैन और डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद, इन दोनों की मृत्यु जो है राष्ट्रपति के पद पर रहते ही हुई थी। तो राइट होगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों।
स्पीकर की अनुपस्थिति में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? अब देखिए, जब किसी बिल पर विचार करना हो और जिस पर कि दोनों सदन सहमत ना हो, तब जो है भारत के राष्ट्रपति जो होते हैं एक मतलब कि संयुक्त बैठक को बुलवाते हैं लोकसभा और राज्यसभा का, और इसकी अध्यक्षता करते हैं लोकसभा अध्यक्ष। लेकिन जब लोकसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर ना हो यानी अनुपस्थित हो तो इसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा का उपाध्यक्ष, याद रखिएगा। राइट होगा ऑप्शन नंबर बी, लोकसभा का उप स्पीकर। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न भाषाओं में से किस भाषा को क्लासिकल भाषाओं की श्रेणी में रखा गया है? तो भाई शास्त्रीय भाषाओं की श्रेणी में रखा गया है किस भाषा को? तो तमिल भाषा को, ऑप्शन नंबर बी तमिल। किस राज्य में सूचना का अधिकार का प्रयोग सर्वप्रथम किया गया था? तो देखिए सूचना अधिकार का प्रयोग सर्वप्रथम किया गया था किस राज्य में? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा राजस्थान में, ऑप्शन नंबर ए। अगला है, किसी राज्य में सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था, यानी किस राज्य में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था? याद रखिएगा पंजाब में, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, पहली बार किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? भाई पंजाब में ही लागू हुआ था सन उन्नीस सौ बावन में, तो option number A right answer होगा। अगला है, जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तावित उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा ने कब स्वीकार किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तावित उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा ने कब स्वीकार किया था साथियों? तो 22 जनवरी सन उन्नीस सौ सैंतालीस को, ऑप्शन नंबर बी। प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष कौन था? तो देखिए प्रथम पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष काका केलकर थे, काका केलकर, ऑप्शन नंबर बी। वर्तमान लोकसभा में सीटों का बंटवारा किस जनगणना के आधार पर किया गया है? यानी वर्तमान में लोकसभा में राज्यों को जो सीटों सीटें बांटी गई हैं वो कौन से जनसंख्या के आधार पर? तो याद रखिए 1971 के जन, जनगणना के आधार पर है ना। और ये कब तक कब तक मतलब यथावत रहेगा, यानी कब तक ये ऐसा ही रहेगा? तो 2026 तक ऐसा ही रहेगा, 2026 के बाद ही ये बदल सकता है। अगला है, किस विधेयक द्वारा सरकार को राजस्व एकत्रित करने का अधिकार प्रदान किया जाता है? तो याद रखिएगा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वित्त विधेयक, है ना। किस विधेयक द्वारा? तो वित्त विधेयक द्वारा सरकार को राजस्व एकत्रित करने का अधिकार प्रदान किया जाता है। बंबई, मद्रास तथा कलकत्ता उच्च न्यायालयों की स्थापना कब की गई थी? तो याद रखिएगा 1861 में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। नेक्स्ट है, प्रथम अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए प्रथम अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना उन्नीस सौ उन्यासी में की गई थी, 1979 में। संसद द्वारा पारित विधेयक पर राष्ट्रपति किस प्रकार की वीटो का प्रयोग कर सकता है? तो याद रखिएगा सीमित वीटो, स्थगन वीटो और जेबी वीटो, उपयुक्त सभी प्रकार के वीटो का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी शक्ति सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है?
तो देखिए करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए, न्यायिक पुनर्वलोकन का अधिकार जो है ये सर्वोच्च न्यायालय के पास होता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला है, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत रत्न, पद्मश्री इत्यादि अलंकृत उपाधियों की स्थापना की गई है? तो साथियों देखिए भारत रत्न, पद्मश्री ये सब जो है कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत दिए जाते हैं? तो अनुच्छेद 18 के अंतर्गत। याद रखिएगा अनुच्छेद 18 में उपाधियों का अंत के बारे में भी बताया गया है। भारत में कितने राज्यों में विधान परिषदें हैं? तो पहले सात राज्यों में थी, लेकिन तमिलनाडु ने समाप्त कर दिया था विधान परिषद को, तो अब वर्तमान में छह राज्यों में है। राइट है ऑप्शन नंबर सी, छह राज्यों में। अगला है, प्रशासनिक अधिकार के निर्णय के विरुद्ध कोई भी पीड़ित सरकारी कर्मचारी किसके सम्मुख अपील कर सकता है? तो याद रखिए प्रशासनिक प्राधिकरण के निर्णय के विरुद्ध कोई भी पीड़ित सरकारी कर्मचारी ये जो है सर्वोच्च न्यायालय पर अपील कर सकते हैं, option number A supreme court पर। लोकसभा को अनिश्चित काल के लिए कौन स्थगित कर सकता है? तो करेक्ट आंसर होगा स्पीकर। याद रखिएगा लोकसभा अध्यक्ष के पास यह अधिकार है कि वो लोकसभा को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा को उसके निर्धारित कार्यालय से पूर्व संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भंग किया जा सकता है? तो साथियों याद रखिए अनुच्छेद पचासी का खंड दो में। और देखिए लोकसभा को कौन भंग कर सकता है? तो भारत के राष्ट्रपति सामूहिक मंत्रिमंडल की सलाह पर। कितनी बार लोकसभा को उसके निर्धारित कार्यकाल के या कार्यकाल से पूर्व भंग किया गया है? तो अभी तक साथियों देखिए ना 2000 अभी 23 चल रहा है, तो अभी तक कुल छह, माफ करना, अभी तक जो है ना कुल मिलाकर छह बार है ना, कुल छह बार भंग किया गया है लोकसभा को समय से पहले। भारत के संविधान के भाग तीन जो कि मौलिक अधिकारों से संबंधित है, इसको क्या कहा गया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा याद रखिए ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों, यानी भारतीय संविधान के भाग तीन को भारत का मैग्ना कार्टा और संविधान की आत्मा की संज्ञा दी गई है। अगला है, वर्तमान में आठवीं अनुसूची में दी गई कुल भाषा की संख्या कितनी है? तो देखिए भारतीय संविधान में कुल 22 भाषाओं को मान्यता प्रदान किया गया है और यह संविधान के आठवीं अनुसूची में है, तो करेक्ट होगा 22 भाषाओं को, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सी चार भाषाएं संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित की गई हैं? तो देखिए बाईस भाषाओं में से कौन सी वो चार भाषा हैं जो कि संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल हैं? तो याद रखिए ऑप्शन नंबर ए, देखिए बोडो, मैथिली, संथाली और डोगरी, करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए। प्रथम बार राज्यसभा का गठन कब किया गया था? तो देखिए पहली बार राज्यसभा का गठन साथियों तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को हुआ था, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे भारत के संविधान का पिता माना जाता है? तो देखिए राइट होगा डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी को, ऑप्शन नंबर ए।
पंचायती राज किस विचारधारा पर आधारित थी? तो करेक्ट आंसर होगा साथियों लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण पर। और देखिए लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण ये किस समिति पर गठित हुई थी या किस समिति का ये विषय था? तो बलवंत राय मेहता समिति मैंने अभी आपको बताया। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने अभी तक पंचायत राज लागू नहीं किया है? चलिए केरल ने भी किया है, पश्चिम बंगाल ने भी किया है, आसाम ने भी किया है, नागालैंड ने नहीं किया है। तो option number C Nagaland correct होगा। अगला है, निम्न में से किस संघीय क्षेत्र में दो स्तरीय पंचायत राज है? तो इनमें से कौन सा वो केंद्र शासित प्रदेश है जिसमें दो स्तरीय पंचायत राज हैं? तो याद रखिएगा राइट आंसर हो जाएगा आपका साथियों ऑप्शन नंबर डी दादरा तथा नगर हवेली, ऑप्शन नंबर डी। अगला है, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा नगर पालिकाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तो चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। पंचायत राज की सबसे निचली इकाई कौन सी होती है? तो देखिए पंचायत राज की सबसे बड़ी इकाई होता है जिला परिषद, उसके बाद आता है पंचायत समिति, ठीक है, उसके बाद आता है ग्राम पंचायत। तो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए, सबसे निचली इकाई होता है ग्राम पंचायत। अगला है, संविधान की दसवीं अनुसूची किस संशोधन द्वारा जोड़ी गई थी? तो संविधान की जो दसवीं अनुसूची है साथियों, ये दसवीं अनुसूची जिसका संबंध है दल बदल विरोध कानून से, इसको बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम 1986 के द्वारा जोड़ा गया था। याद रखिएगा उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी जी। चलिए अगला क्वेश्चन है, निचली, देखिए निचली फौजदारी अदालतों के शिखर पर कौन सी अदालत है, यानी सबसे निचला अदालत कौन सा होता है? तो देखिए राज्य का उच्च न्यायालय सबसे बड़ा होता है, उसके बाद आता है जिला जज की अदालत, उसके नीचे आता है सेशन जज का अदालत। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सेशन जज जज का अदालत। याद रखिए सबसे निचला होता है, इसके ऊपर जिला जज होता है, उसके बाद राज्य का उच्च न्यायालय होता है। आज का अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद जिसका गठन अक्टूबर उन्नीस में किया गया, ये किस, इसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो भाई राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद का अध्यक्षता तो प्रधानमंत्री करते हैं, तो राइट आंसर होगा प्रधानमंत्री। याद रखिएगा एक चीज कि राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद इसका गठन कब हुआ था? तो अक्टूबर उन्नीस में, जिसकी अध्यक्षता भारत के प्रधानमंत्री करते हैं। अगला, भारत की योजनाओं के उद्देश्य का आधार क्या है? तो देखिए भारत की योजनाओं के उद्देश्य का आधार क्या है, तो याद रखिएगा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए प्रस्तावना, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, मौलिक अधिकार एवं नीति निर्देशक तत्व। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों आपका ऑप्शन नंबर बी। उपयुक्त सभी नहीं होगा, केवल ऑप्शन नंबर बी होगा, राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत, है ना। क्वेश्चन में बोला गया है कि भारत की योजनाओं के उद्देश्य का आधार क्या है, तो राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत, option number B correct answer है।
निम्नलिखित में से कौन भारत का प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति था? तो भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? जाकिर हुसैन थे। राइट है option number A Zakir Hussain. अगला है, जवाहरलाल नेहरू ने स्वतंत्र रूप से या भा, स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री के रूप में कब शपथ ली थी? तो याद रखिए जवाहरलाल नेहरू ने स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री के रूप में 15 अगस्त सन उन्नीस सौ सैंतालीस को शपथ ली थी। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में सबसे अधिक अविश्वास प्रस्ताव स्वीकार किए गए थे? तो करेक्ट होगा नरसिम्हा राव के, ऑप्शन नंबर ए। भारत के संविधान का संरक्षक किसे माना जाता है? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा सर्वोच्च न्यायालय को। ठीक है, भारत के संविधान का संरक्षक जो है ये सुप्रीम कोर्ट को माना जाता है। भारत के राष्ट्रपतियों में से कौन दार्शनिक राष्ट्रपति माना जाता है? तो याद रखिए भारत के सेकंड राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, इनको दार्शनिक राष्ट्रपति माना जाता है। किस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की संख्या सबसे अधिक है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों उत्तर प्रदेश के, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला है, यदि नए राज्य की स्थापना की जाए तो संविधान की किस अनुसूची में संशोधन करना पड़ेगा? तो याद रखिएगा प्रथम अनुसूची में, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। अगला है, संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण ब्रिटेन के संविधान से ग्रहण किया है? चलिए देखते हैं। प्रस्तावना, मौलिक अधिकार, ये तो अमेरिका के संविधान से लिया गया है, लेकिन संसदीय व्यवस्था जो है ये आपका ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है, तो option number A right answer होगा। संघीय मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा लोकसभा के प्रति, ऑप्शन नंबर ए। भारत के नए राज्य की स्थापना किसकी अनुमति से की जा सकती है? तो भारत में अगर नए राज्य का स्थापना करना हो तो इसके लिए संसद की अनुमति होनी चाहिए, ऑप्शन नंबर सी संसद की अनुमति। भारत का महान्यायवादी कब तक पद धारण कर सकता है? तो याद रखिए जब तक भारत के राष्ट्रपति चाहें, यानी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। और भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? मैंने आपको बताया शायद अनुच्छेद 78 के अंतर्गत भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करते हैं, याद रखिएगा। भारत की निर्वाचन व्यवस्था किस देश की निर्वाचन व्यवस्था पर आधारित है? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए भारत की निर्वाचन पद्धति जो है, निर्वाचन व्यवस्था, ये किस देश की निर्वाचन व्यवस्था पर आधारित है? तो याद रखिएगा फ्रांस की, ऑप्शन नंबर ए फ्रांस। अगला है, निम्न में से किसे मतदान का अधिकार प्राप्त है, यानी वोट इनमें से कौन वोट दे सकता है? तो भाई जो कि वयस्क हो, जिसका, जिसकी आयु 18 वर्ष हो या 18 वर्ष से अधिक हो, क्योंकि 18 वर्ष से कम आयु के लोग तो वोट नहीं दे सकते हैं, तो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर सी राज्य के वयस्क नागरिक।
भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुए थे? 121 क्वेश्चन है टोटल क्लास में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन आपसे पूछूंगा लास्ट में, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो देखिए भारत के प्रथम आम चुनाव कब हुए थे? तो उन्नीस सौ इक्यावन बावन में, ऑप्शन नंबर सी। भारतीय नागरिकों को मतदान का अधिकार किस आधार पर प्रदान किया गया है? तो साथियों वयस्क मताधिकार है ना भारत में, यानी आयु के आधार पर, option number A right answer होगा। अगला, निम्न में से किस श्रेणी के व्यक्तियों को डाक द्वारा मतदान का अधिकार है? तो भाई देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर बी, विदेश में बसे भारतीय मूल के लोग, वो जो हैं भारत में साथियों वोट दे सकते हैं लेकिन डाक के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी डाक के द्वारा जो है वो मतदान का अधिकार उनको प्राप्त है। आज का अगला क्वेश्चन है, भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था है? तो देखिए भारत में जो है ये बहुदलीय व्यवस्था है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। सामान्यतः संसद के एक वर्ष में तीन अधिवेशन होते हैं, निम्न में से कौन सा असत्य है? तो भाई संसद के तीन अधिवेशन में से बजट सत्र होता है, शीतकालीन सत्र होता है, मानसून सत्र अभी चल रहा है, मानसून सत्र होता है, बसंत सत्र नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर सी गलत है। अगला है, संविधान में संशोधन का लक्षण किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया है? तो देखिए संविधान में संशोधन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत किया जाता है और ये साउथ अफ्रीका के संविधान से ग्रहण किया गया है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, दक्षिण अफ्रीका। संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण फ्रांस के संविधान से ग्रहण किया है? तो देखिए गणराज्य व्यवस्था मैंने अभी आपको बताया चुनाव संबंधी, ठीक है। इसके अलावा स्वतंत्रता व समानता का लक्षण, इसके अलावा बंधुत्व संबंधी सभी आदर्श, ये सभी जो हैं फ्रांस के संविधान से ग्रहण किए गए हैं। संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण है कनाडा के संविधान से ग्रहण किया है? तो देखिए राइट आंसर होगा साथियों ऑप्शन नंबर डी, एक सशक्त केंद्र वाली संघीय व्यवस्था, ये कनाडा के संविधान से लिया गया है। मैंने आपको बताया प्रस्तावना अमेरिका से लिया गया है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत ये आयरलैंड से लिया गया है। अगला है, संसद द्वारा राष्ट्रीय संकट का अनुमोदन करने की समय सीमा क्या है? तो संसद द्वारा राष्ट्रीय संकट का अनुमोदन करने की समय सीमा एक महीने की होती है, याद रखिएगा एक मास, ऑप्शन नंबर ए। किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में दल बदल विरोधी अधिनियम पारित किया गया था? तो मैंने अभी आपको बताया राजीव गांधी, ठीक है। देखिए दल बदल ही विरोधी अधिनियम ये कब पारित हुआ था? तो बावनवे बावनवे संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के द्वारा, ठीक है, जिसका प्रावधान संविधान की दसवीं अनुसूची में किया गया है। और उन्नीस सौ छियासी में भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो राजीव गांधी जी। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को वेतन तथा भत्ते दिए जाते हैं किससे? तो करेक्ट आंसर होगा भारत की संचित निधि से, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में एक अध्यक्ष तथा कितने सदस्य होते हैं? तो याद रखिए राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में एक अध्यक्ष होता है और चार सदस्य होते हैं, यानी कुल मिलाकर पांच होते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक अध्यक्ष हो गया और चार सदस्य, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, टोटल मिला के पांच।
निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में कौन निर्विरोध निर्वाचित हुआ था? यानी भारत के वो राष्ट्रपति इनमें से कौन है जो कि निर्विरोध चुने गए थे? तो याद रखिएगा doctor Neelam Sanjiva Reddy, option number D correct होगा। अब तक भारतवर्ष में कितने व्यक्ति उप प्रधानमंत्री के पद पर कार्य कर चुके हैं? तो साथियों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा आठ, आठ व्यक्ति। देखिए भारतीय संविधान में उप प्रधानमंत्री पद का उल्लेख नहीं किया गया है कहीं भी, लेकिन आ, ये जो है बन सकते हैं वे, जैसे कि भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? तो माफ करना, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री है ना, कभी कभी जुबान थोड़ी फिसल जाती है। तो देखिए भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है, इस तरह कुल आठ व्यक्ति जो हैं अभी तक भारत के उपराष्ट्रपति, माफ करना, उप प्रधानमंत्री पद पर कार्य कर चुके हैं। बार बार उपराष्ट्रपति आ रहा है यार, क्योंकि देखिए जब हम कोई चीज़ बार बार पढ़ते हैं तो वही जुबान पर रहता है। अब उप प्रधानमंत्री, उप प्रधानमंत्री हम तो ज़्यादातर पढ़ते नहीं हैं, हाँ उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति ये पढ़ते हैं, इसलिए थोड़ा जुबान जो है ये फिसल जाता है, आप लोग समझ सकते हैं, माफ़ी चाहते हैं। अगला क्वेश्चन है, जुलाई 2004 में लोक सुधार समिति ने एक रिपोर्ट प्रस्तुत की, इस समिति की अध्यक्षता किसने की थी? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा पीसी होटा ने। देखिए जुलाई 2004 में लोक सुधार समिति ने एक रिपोर्ट प्रस्तुत की थी और इस समिति की अध्यक्षता किसने की थी? तो पीसी होटा ने। अगला, भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया था? तो देखिए राइट आंसर होगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसीलिए 26 नवंबर को संविधान दिवस, विधि दिवस या कानून दिवस मनाते हैं। और यह लागू कब हुआ था? तो 26 जनवरी 1950 को। इसीलिए हम 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाते हैं, क्योंकि इसी दिन हमारे देश भारत में गणतंत्र हुआ था, हमारा देश या पूरे भारत में संविधान लागू हुआ था, याद रखिएगा। संविधान में राज्य द्वारा किस आयु वर्ग के बच्चों को निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराने का प्रावधान है? तो याद रखिएगा 6 से 14 वर्ष के आयु के बच्चों को। आज का अगला क्वेश्चन है, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान की अंतरात्मा किसे कहा? तो भाई देखिए पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने संविधान की अंतरात्मा किसे कहा था? तो याद रखिएगा साथियों मूल अधिकार को, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अंतिम क्वेश्चन है, इसके बाद एक क्वेश्चन आपसे पूछेंगे जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। देखिए भारतीय संप्रभु, माफ करना, भारतीय संप्रभुता का निवास किसमें है? तो याद रखिए भारत की संप्रभुता ये किसमें निहित होती है? तो भारत की जनता में। करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर डी, जनता में। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि मूल अधिकारों का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया जाता है? भाग एक में, भाग दो में, भाग तीन में या भाग चार में? कोई एक आंसर है, आप लोग अगर इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। और हालांकि मैंने इसी क्लास में आपको एक्सप्लेन करते टाइम बता दिया था कि किस भाग में जो है मूल अधिकार का उल्लेख है। चलिए आपका माइंड टेस्ट देखते हैं, सभी लोग कमेंट करिए। साथियों चैनल के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेस आपको मिल जाएंगे, आप लोग जाइए और देख लीजिए ऑल सब्जेक्ट के, ठीक है, हर एक टॉपिक का तो चैनल के अंदर मिल जाएंगे, आप लोग जाकर देख लीजिए। चलिए क्लास को लाइक कर दीजिए, सभी साथी अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। आप में से कोई भी नए हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद सभी साथियों को, वंदे मातरम।